प्रिय विद्यार्थियों, जैसा कि विगत कक्षा में लक्ष्मीनारायण मिश्र, जो कि ख्यातनाम एकांकीकार हैं, उनके बारे में चर्चा की थी। आज हम पाठ्यक्रम में संकलित उनकी एकांकी बलहीन के बारे में चर्चा करते हैं। बलहीन एक सामाजिक एकांकी है, जिसमें एक ओर साहित्य यानी वर्तमान के खोखले होते मूल्यों और संवेदनहीन स्थितियों पर व्यंग है तो दूसरी ओर दाम्पत्य संबंधों की टूटन का एहसान, एहसास भी कराया गया है। साथ ही नारी चेतना और नारी स्वातंत्र्य से जुड़े प्रश्नों पर भी विचार किया गया है। एक साहित्यिक व्यक्ति के पारिवारिक जीवन से जुड़े संदर्भों को बलहीन एकांकी में सफलता के साथ निरूपित किया गया है। बौद्धिकता, तर्क, सामाजिक संवेदना का मिश्र जी ने सुंदर समायोजन बलहीन एकांकी में किया है। यह संकलन तरह की दृष्टि से सफल एवं तात्विक दृष्टि से सशक्त एकांकी है। इसकी भाषा सरल, सुबोध और विषयानुकूल है। प्रिय विद्यार्थियों, यहाँ विगत कक्षा में बताया गया था कि लक्ष्मीनारायण मिश्र भारतीय संस्कृति के पक्षधर रहे हैं। साथ ही नारी चेतना के विशेष रूप में पैरोकार रहे हैं कि नारी की स्थिति को किस प्रकार से बदला जाए या नारी को समाज में सम्मान दिलवाया जाए। और लक्ष्मीनारायण मिश्र का यह मानना था कि भारतीय संस्कृति की जो आज स्थिति है, वो पश्चिम की संस्कृति से प्रभावित है।
और वहीं के साहित्य को वो आज के भारत की जो स्थिति है उसके लिए जिम्मेदार मानते हैं। बलहीन एकांकी में भी वे पश्चिमी साहित्य के प्रभाव से आए अलगाव, संवेदनशीलता, मूल्यहीनता जैसे तत्वों ने हिंदी साहित्य को भी प्रदूषित किया है। यानी अलगाव है, संवेदनशीलता है, मूल्यहीनता है, जो कि भारतीय संस्कृति में नहीं थी, परंतु पाश्चात्य संस्कृति जिस प्रकार से तेज़ी से भारतीय संस्कृति में समाहित होती गई, वैसे वैसे ये तत्व या ये मूल्य यहाँ पर दिखने लग गए और इन्होंने धीरे धीरे भारतीय संस्कृति को खोखला करना शुरू कर दिया। आधुनिक कविता में अति बौद्धिकता ने भारतीय कविता को निरर्थक बल दिया है। इसी आधुनिकता का प्रतिनिधि कवि देव कुमार एक वायवीय संसार में विचरण कर कविताएँ लिखता है तथा स्वयं भी कुंठित पात्र बन जाता है। वह अपनी पत्नी रजनी का सम्मान तक नहीं करता। दरअसल वह एक काल्पनिक संसार में विचरण करने लगता है, जिससे अपने पारिवारिक और सामाजिक दायित्वों को भूल जाता है। वायवीय संसार यानी काल्पनिक संसार, जिसका यथार्थ से कोई दूर दूर तक वास्ता ना हो। दरअसल वह एक काल्पनिक संसार में विचरण करने लगता है। कौन? जो देवकुमार जो मुख्य पात्र है वो, जिससे वह सामाजिक ज़िम्मेदारी को भी दरकिनार कर देता है। और अंत में स्थिति ऐसी होती है कि वह मनोरोगी बन जाता है। शिवनाथ उसकी बीमारी का मर्म समझते हैं तथा उसे इस निराशा के अंधेरे से निकालकर मानवीय चेतना से जुड़ने को प्रेरित करते हैं। यानी शिवनाथ जो पात्र है वो देवकुमार की काल्पनिक संसार या वायवीय संसार के मर्म को समझ जाते हैं और वो उसको यथार्थ चेतना में लाने का हवाला देते हैं या वो यथार्थ चेतना से जुड़ने को प्रेरित करते हैं। शिवनाथ उसे अपने पत्नी का सम्मान करने की सलाह देते हैं। अब यहाँ पर लक्ष्मीनारायण मिश्र ने भारतीय संस्कृति की महत्वपूर्ण जो उक्ति है, उसको चरितार्थ किया है। यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते, तत्र देवता रमन्ते। जहाँ नारी की पूजा की जाती है, वहाँ देवता निवास करते हैं। तो यहाँ शिवनाथ देवकुमार से देवकुमार की पत्नी को सम्मान देने की सलाह देते हैं, यानी उसको उचित आदर देने का प्रस्ताव रखते हैं। उसे ही अपने सृजन की प्रेरणा बनाने की बात कहते हैं। यानी जो देवकुमार की पत्नी है, यानी रजनी, उसे ही अपनी लेखनी का आधार बनाने की सलाह देते हैं। यानी आम जीवन में भी अपन देखते हैं, कोई भी सफल व्यक्ति है, उसके पीछे किसी न किसी नारी का हाथ रहता है। यानी कहने का तात्पर्य, वो पत्नी भी हो सकती है, माँ भी हो सकती है, बहन भी हो सकती है, शिक्षिका भी हो सकती है, कोई भी हो सकती है। यानी एक स्त्री का हाथ रहता है। और यहाँ तक कि आपको और थोड़ा सा उदाहरण दूँ इतिहास की तरफ़ से तो नेपोलियन ने कहा था कि मुझे एक शिक्षित नारी या तर्कशील नारी दे दो तो मैं सारे संसार की काया पलट कर दूँ। यानी कहा भी जाता है, एक शिक्षित स्त्री है, वो अपने खानदान को तो सुधारती है, संवारती है, परंतु अगले जहाँ भी जाएगी, वहाँ भी वो अपनी शिक्षा की रोशनी से उस खानदान को भी रोशन कर देगी। इसलिए यहाँ लक्ष्मी नारायण मिश्र उसी बात को विषय के अनुरूप ढाल कर कह रहे हैं। स्त्री चेतना का रूप देकर उसी चीज़ को वो प्रकारांतर से कहते हैं।
व्यक्तिगत जीवन में दाम्पत्य संबंधों की टूटन के प्रति देवकुमार को सचेत करते हैं। यानी पति पत्नी के जो रिश्ते हैं, उनमें खटास, मिठास चलती रहती है। यानी स्थायी टकराव नहीं होना चाहिए। मतभेद हो सकता है, मनभेद नहीं होना चाहिए। स्त्री स्वातंत्र्य तथा स्त्री गरिमा का सम्मान करने की वकालत करते हैं। स्त्री स्वातंत्र्य यानी स्त्री को स्वतंत्रता प्रदान की जाए, स्त्री को समाज में, घर में, परिवार में गरिमा प्रदान की जाए। देवकुमार को अपनी भूल का एहसास होता है और उसे अपना सारा लेखन निरर्थक लगने लगता है, जो कि वायवी संसार में रहकर उसने लिखा था। वह अपने लिखे को जलाने का कहता है और अंत में अपनी पत्नी के प्रति पूर्ण आग्रही बन जाता है। यह एकांकी जीवन में सामाजिक संबंधों की महत्ता और दाम्पत्य जीवन के सुख को सुरक्षित रखने का संदेश देता है। यहाँ पर अपन एक बात देखें तो दाम्पत्य जीवन को सुरक्षित रखने का संदेश देता है। आज के दौर में अपन देखते हैं प्रतिदिन पत्रिका जो है उनमें ये चीज़ आम हो गई है कि आज यहाँ एक स्त्री को मारा गया, वहाँ जलाया गया, वहाँ पीटा गया, वहाँ जलील किया गया। तो यही चीज़ इस बलहीन एकांकी में पुरजोर तरीके से उठाई गई है कि नारी की गरिमा को स्थान दिया जाए, उसका आदर किया जाए। एकांकी मनोवैज्ञानिक है तथा इसकी संवाद योजना संवाद योजना यानी कथोपकथन, जो पात्र बात करते हैं आपस में, वो संवाद या कथोपकथन कहा जाता है। वो बहुत सार्थक है, परंतु उपदेशात्मकता के अतिरेक के कारण कहीं-कहीं बोझिल हो जाती है। यानी उपदेशात्मकता इसमें कहीं-कहीं बहुत ज़्यादा आ गई है, जिससे बोझिल सी होने लगती है। इस प्रकार लक्ष्मीनारायण मिश्र कृत बलहीन एकांकी एक सार्थक एकांकी है। नारी चेतना की पैरोकार है। साथ ही जो हवाई बातें करते हैं, उनको यह संदेश भी देती है कि यथार्थ में आप उतर कर देखो तो बहुत अलग दुनिया दिखती है। यानी कहने का तात्पर्य कर्म को प्राथमिकता देती है। जो व्यक्ति कर्म से निकटस्थता बनाए रखेगा, वह वायवी संसार में कभी जाएगा ही नहीं। वायवी संसार में वही जाएगा जो सपनों का जाल बुनता रहता है, हसीन सपने देखता रहता है, परंतु उन हसीन सपनों को यथार्थ में परिणत करने के लिए उत्कृष्ट कर्म नहीं कर पाता है। यानी आज के दौर में अपन देखें तो हर युवा युवक और युवती को अच्छा फ़ैशन चाहिए अच्छा खाना चाहिए, अच्छी नौकरी चाहिए, परंतु उनके कर्म देखे जाएँ तो आप देख सकते हैं कि आज मोबाइल क्रांति ने युवा वर्ग को खोखला कर दिया है। मोबाइल ने सार्थकता की ओर न ले जाकर उनको निरर्थक पथ की ओर अग्रसर कर दिया है। यहाँ पर एक बात द्रष्टव्य है कि हर चीज़ के दो पहलू होते हैं, सकारात्मक और नकारात्मक। परंतु आदमी या युवक या युवती अपने जमीर से सोचकर देखे या थोड़ी देर इत्मीनान से सोचकर देखे कि वह किस राह राह पर अग्रसर हो रहा है। वह राह उसके लिए अनुकूल है या प्रतिकूल है। उसे कहाँ जाना चाहिए था, कहाँ वो जा रहा है। तो आज इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद।